नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। बिहार में हर रोज राजनीतिक समीकरण बदल रहे हैं, राजनीतिक परिस्थितियां बदल रही हैं। आज राबड़ी आवास पर एक बार फिर से बैठक होने जा रही है। ये बैठक राजद की नहीं होगी, बैठक ये होगी महागठबंधन की। इस बैठक में 2020 के विधानसभा चुनाव पर चर्चा होगी, रणनीति बनेगी, इसके साथ ही साथ पुराने पन्ने भी खोले जाएंगे। मतलब कि 2019 के लोकसभा चुनाव में बिहार में जिस तरह से महागठबंधन औंधे मुंह गिर पड़ा था, कांग्रेस को सिर्फ एक सीट मिली थी, बाकी किसी को भी कोई सीट हासिल नहीं हुई थी, करारी हार मिली थी। यहां तक कि जो नेता पहले से वहां से सांसद थे वहीं से वो चुनाव हार गए थे। तो कुल मिलाकर के आज 10 सर्कुलर रोड स्थित पटना में राबड़ी आवास पर अहम बैठक होने जा रही है। माना यह जा रहा है कि महागठबंधन के तमाम नेता इसमें शिरकत करने के लिए पहुंचेंगे। हमारे संवाददाता वहां पर मौजूद रहेंगे, आपको अपडेट देते रहेंगे। उससे पहले हम आपको बता दें कि इस बैठक के कई मायने निकाले जा रहे हैं। दरअसल महागठबंधन की इस बैठक से पहले राजद की बैठक हुई। Tejashwi yadav जो कि नेता प्रतिपक्ष हैं, उनके नेतृत्व में राजद की बैठक हुई, राजद के सीनियर नेताओं की बैठक हुई। Tejashwi yadav ने अपनी मां और पूर्व सीएम Rabri Devi को सदस्यता भी दिलाया। पार्टी का सदस्यता अभियान जो चल रहा है राजद का, उसमें 50 लाख लोगों को जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। और इसी बीच Tejashwi yadav ने राबड़ी आवास पर जो बैठक की उसमें सदस्यता दिलाई गई। राबड़ी यादव ने सदस्यता ली पार्टी की एक बार फिर से, और इसके साथ ही साथ चर्चा भी की गई। आपने देखा होगा बैठक चल रही थी, Tejashwi yadav गरज रहे थे, निशाना साध रहे थे। उसके बाद एक बंद कमरे में भी मीटिंग हुई थी, वहां पर भी Tejashwi yadav उसको लीड कर रहे थे। माना यह जा रहा है कि महागठबंधन की इस बैठक में राजद में हुई बैठक पर जो चर्चाएं हुई, जो पार्टी को किस तरह से मजबूत किया जाए उसको लेकर के भी इसमें बातचीत होगी। इसके साथ ही साथ ये रणनीति तय की जाएगी कि आने वाले विधानसभा चुनाव जो 2020 में होना है उसमें बिहार में एनडीए को किस तरह से परास्त किया जाए, किस तरह से जनता के बीच जाया जाए और कौन से वो मुद्दे होंगे जिसको भुनाने की पूरी कोशिश की जाएगी। आपको बता दें कि महागठबंधन हाशिए पे चल रहा है। महागठबंधन के ही कुछ ऐसे नेता हैं जो पहले महागठबंधन के लिए मर मिटने को तैयार थे, राजद के पक्ष में बोलते थे, Tejashwi yadav को सीएम कैंडिडेट बताते थे, लेकिन अब वही नेता सुर अलाप रहे हैं, अलग सुर अलाप रहे हैं, अलग तरह की बातें कर रहे हैं। हम बोल रहे हैं मुखिया जीतन राम मांझी की, जो हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के अध्यक्ष हैं। पिछले दिनों उन्होंने कहा था, Tejashwi yadav के नेतृत्व पर सवाल भी उठाया था उन्होंने। इसके साथ ही साथ मधेपुरा के पूर्व सांसद पप्पू यादव से दूसरी मुलाकात महागठबंधन के बैठक से ठीक पहले। माना यह जा रहा है कि पप्पू यादव कवायद कर रहे हैं तीसरे मोर्चे की, और जो पिछली मीटिंग हुई थी उनकी जीतन राम मांझी, उसमें कह भी दिया था कि जीतन राम मांझी सीनियर लीडर है, अगर उनका नेतृत्व होगा तो हमें मंजूर है। तो कहीं ना कहीं इन सभी के बीच में महागठबंधन की आज जो पटना के दस सर्कुलर रोड स्थित राबड़ी आवास पर ये जो बैठक पर ये जो बैठक होने जा रही है, ये कई मायनों में बहुत महत्वपूर्ण बैठक होगी। आप LiveCities के साथ बने रहिए। हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज को लाइक करें और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए LiveCities डॉट इन पर जाएं।